तुलसी पूर्व जन्म में एक लड़की थी जिसका नाम वृंदा था। राक्षस कुल में यह बच्ची जन्मी थी। बचपन से ही विष्णु भक्त थी। जब वह बड़ी हुई तो उनका विवाह राक्षस कुल में दानवराज जलंधर से संपन्न हुआ। राक्षस राक्षस जलंधर समुद्र से उत्पन्न हुआ था। वृंदा बड़ी ही प्रतिव्रता सदा अपने पति की सेवा करती थी। एक बार देवताओं और दानवों में युद्ध चल रहा था। जब जलंधर युद्ध पर जा रहा था तो वृंदा ने कहा, स्वामी, आप युद्ध पर जा रहे हैं। आप जब तक युद्ध से लौट कर नहीं आते तब तक मैं पूजा में बैठकर आपके जीत के लिए अनुष्ठान करूंगी। जब तक आप लौट नहीं आते मैं यह संकल्प नहीं छोड़ूंगी। जलंधर तो युद्ध में चला गया और वृंदा संकल्प व्रत का संकल्प लेकर पूजा में बैठ गई। उसके व्रत के प्रभाव से देवता भी जलंधर को हरा नहीं सकते थे। सारे देवता हारने के, हारने लगे तो विष्णु जी के पास पहुंचे और सभी भगवान से प्रार्थना की। बोले, भगवान बोले, वृंदा मेरी परम भक्त है, मैं उसे छल नहीं सकता। इस पर देवता बोले कि भगवान दूसरा कोई उपाय है तो आप बताएं और हमारी मदद करें। इस पर भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप धरा और वृंदा के महल में पहुंच गए। वृंदा ने जैसे ही अपने पति को देखा तो वो तुरंत पूजा से उठकर गई और उनके चरण छू लिया। इधर वृंदा का संकल्प टूटा और उधर युद्ध में जलन देवताओं ने जलंधर को मार मार दिया और उसका सर कट गया। जलंधर का कटा सर जब महल में आ गिरा तो वृंदा आश्चर्य से भगवान की ओर देखने लगी तो जलंधर का रूप धर लिया था। इस पर भगवान विष्णु ने अपने रूप में आकर कुछ न बोले। वृंदा ने कुपित होकर भगवान को श्राप दिया और उन्हें बोली कि आप पत्थर के हो जाएंगे। इस, इसके चलते भगवान तुरंत पत्थर के हो गए और सभी देवताओं को में हाहाकार मच गया। देवताओं की प्रार्थना के बाद वृंदा ने अपना श्राप वापस लिया। इसके बाद वे अपने पति का सिर लेती हुई सती हो गई। उनकी राख से एक पौधा निकला। जो तब विष्णु विष्णु जी ने पौधे का नाम तुलसी रखा। मैं इस पत्थर में रूप में रहूंगा जिसे शालिग्राम के नाम से तुलसी जी के साथ रखा जा, जाएगा। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि शुभ कार्य में तुलसी जी के भोग से पहले कुछ भी मैं स्वीकार नहीं करूंगा। तभी से तुलसी जी की पूजा होने लगी। कार्तिक मास में तुलसी जी का विवाह शालिग्राम जी के साथ किया जाता है। साथ ही देव उठावनी एकादशी के दिन इसे तुलसी विवाह रूप में मनाया जाता है।